HareHrishna. तो ये समय बहुत ही पवित्र चल रहा है, मार्गशीर्ष का महीना है। आ, इसमें ब्रज की कन्याओं ने कात्यायनी का व्रत किया था। तो इस कथा का वर्णन श्रीमद् भागवत के दसवें स्कंध के अध्याय संख्या बाईस में हुआ है। तो इस अध्याय के श्लोक संख्या पाँच में शुकदेव गोस्वामी कहते हैं, एवं मासं व्रतं चेरुः कुमार्यः कृष्णचेतसः भद्रकालीं समानर्चुर्भूयान्नन्द सुतापति। एवं मासम व्रतम चेरुः, इस प्रकार से पूरे महीने का उन्होंने व्रत किया। कुमारियाँ कृष्ण चेतसः, तो ये कुमारिकाएं हैं, krishna में उनका चित्त पूरी तरह से डूबा हुआ है, krishna के चरणों में उनका चित्त पूरी तरह से लगा हुआ है। भद्रकालीम समानर्चु, तो भद्रकाली का जो है पूजन किया उन्होंने। भूयानंद सुतापति ही, और केवल एकमात्र यही आ, कामना है कि नंद के पुत्र जो है पति बने। तो नंद के पुत्र को एकमात्र अपना पति बनाने के लिए उन्होंने भद्रकाली का पूजन किया। हम्म। तो यहाँ पर भद्रकाली जो नाम है देवी का, तो काली नहीं है, भद्रकाली है, है ना। काली की पूजा होती है तो उसमें अशुद्ध चीज़ें भी जो है चढ़ाई जाती हैं, हैं काली के सामने, हैं। जैसे ये विधान है कि जिनकी मांस खाने की बहुत इच्छा है तो अमावस्या की रात में वे काली के सामने बकरे की बलि चढ़ाएंगे और उस प्रकार से फिर मांस हाँ, खा सकते हैं। लेकिन भद्रकाली, भद्रकाली का मतलब है कि वो काली नहीं है, भद्र हैं। भद्र का मतलब है बहुत ही कोमल स्वभाव की हैं और बहुत ही सज्जन स्वभाव की हैं। तो भद्रकाली की पूजा इस प्रकार से नहीं होती है जैसे काली की पूजा होती है। तो भद्रकाली को जो कुछ भी चढ़ाया जाता है, अर्पित किया जाता है, वो सात्विक होना चाहिए। तो ये जो ब्रज की कन्याएं हैं उन्होंने भद्रकाली का पूजन किया। इस श्लोक संख्या छः में शुकदेव गोस्वामी कहते हैं, उषस्युत्थाय गोत्र स्वैर अन्योन्याबद्ध बाहवः कृष्णमुच्चैर्जगुर्यान्त्यः कालिन्द्यां स्नातुमन्वहम्।
तो रोज हाँ, कोई भी दिन ऐसा नहीं है कि छूटता हो, प्रत्येक दिन अनुवहम, प्रत्येक दिन हाँ क्या करते हैं, कालिंद्याम स्नातुम यान्त्या, तो कालिंदी में यानी जमुना जी में स्नान करने के लिए जाती हैं। हम्म, लेकिन कैसे जाती हैं, उषस्य उत्थाय, उसी उषा काल में ही उठ जाती हैं। प्रातः काल से भी पहले का समय उषा काल होता है, तो प्रातः काल पाँच बज के छियालीस मिनट से शुरू होता है, है ना, और उषा काल उससे भी पहले का समय है, तो उससे भी पहले उठ जाती हैं और एक दूसरे के नामों को पुकार करके हाँ, एक साथ इकट्ठी हो जाती हैं। और krishna मुच्चैर जगुर्यांत्या, और ऊंचे स्वर में जो है krishna के गुणों का गान करती हैं। और अन्योन्य आबद्ध भावा, एक दूसरे के जो है हाँ, बाहों को जो है पकड़ करके, क्योंकि अबलाएं हैं, कन्याएं हैं, हाँ, तो इनके पास जो बल होता है वो अपने आ, संख्या का होता है, तो जितनी अधिक संख्या में होती हैं ये कन्याएं उतना अधिक उनको बल प्राप्त होता है। तो इकट्ठी होकर के एक दूसरे के हाथों को पकड़ करके और ऊंचे स्वर में krishna के जो है गुणों का गान करती हैं। हम्म। इसके बाद श्लोक संख्या सात में शुकदेव गोस्वामी कहते हैं, नद्या कदाचिदागत्य तीरे क्षिप निक्षिप्य पूर्ववन् वासांसि कृष्णं गायन्त्यो विजरुः सलिले मुदा। अब यहाँ पर बताया गया है कि कदाचित नदी में आ गई, तो एक दिन ऐसी बात हुई कि वो नदी में आई और रोज़ की तरह तट में उन्होंने अपने वस्त्रों को जो है रख दिया और krishna का जो है गान करती हुई सलिले मुदा जल में वो जो है प्रवेश कर गई और विजहरू, विजहरू का मतलब खेलने लगी। तो छोटी उम्र की बच्चियां हैं तो वो जो है krishna का गुणगान करती हुई आपस में जल में क्रीड़ा करने लगी। तो है क्या यहाँ पर बात कि आ, अपने वस्त्रों को जो है उतार देती हैं तट पर, तो यमुना के तट पर वस्त्रों को उतार दिया और उनका जो है केवल एक ही वस्त्र है जो कि उन्होंने उतारा हुआ है, तो कोई दूसरा वस्त्र नहीं है। और स्नान करने के बाद कोई तौलिया वगैरह कुछ नहीं है, कुछ भी हाँ उनका वस्त्र धोने के लिए नहीं होता, कोई वस्त्र धोती नहीं है। उन्होंने एक ही वस्त्र अपने ऊपर धारण किया हुआ है और उसी को उतार करके स्नान के बाद उसी वस्त्र को पहन लेंगे। तो जीवन इतना सरल है हाँ कि ना तो वो जो है साबुन वगैरह का इस्तेमाल करती हैं, और ना उनके जो है कोई अधोवस्त्र अलग से होता है कुछ भी, हाँ, एक ही वस्त्र है और वो स्नान के पहले जो वस्त्र धारण की थी तो स्नान के बाद उसी वस्त्र को धारण भी कर लेती हैं। तो ये वस्त्र उनका जो है रेशमी वस्त्र होता है, जो कि स्नान के पहले उन्होंने धुला हुआ पहन लिया था। तो अपने घर से रेशमी वस्त्र उन्होंने स्नान के पहले जो पहन लिया था तो उसी को ही उतार करके और फिर उसी को ही धारण कर लेती हैं। तो रेशमी वस्त्र में ये भी बताया जाता है कि आ, आ, हर बार उसको धोने की आवश्यकता नहीं होती है। जैसे ऊन का वस्त्र है, रेश, रेशम का वस्त्र है, तो इनको बार बार धोया नहीं जाता है। जो दूसरे वस्त्र हैं तो स्नान के बाद वो धुले हुए वस्त्र ही होने चाहिए, तभी पहना जाता है। तो इनका जो है बिल्कुल सरल जीवन है, कुछ भी इनमें जटिलता नहीं है, इनकी आवश्यकताएं बहुत सरल हैं। हाँ। <clears throat> तो इसके तात्पर्य में लिखा है कि श्रील विश्वनाथ चक्रवर्ती ठाकुर के अनुसार ये घटना उस दिन की है जब कन्याओं ने अपना व्रत पूरा कर लिया और पूर्णमासी थी। तो अब ये जो है घटना क्या है कि मार्ग शीर्ष की पूर्णिमा, हाँ, की तिथि है। इसका मतलब है कि पूरे महीने उन्होंने स्नान कर लिया और आज व्रत का अंतिम दिन है। हम्म। तो जल क्रीड़ा अवभृत स्नान जैसी है। उनकी जल क्रीड़ा अवभृत स्नान, अवभृत स्नान का मतलब है कि जब कोई वेद, वैदिक यज्ञ पूरा होता है तो वो स्नान जो कहलाता है, तो उस स्नान के द्वारा यज्ञ का पूरा फल प्राप्त होता है। तो ये अवभृत स्नान है। और प्रभुपाद ने भी कुछ इस संबंध में ये बात बताई है कि भारतीय लड़कियों तथा स्त्रियों में ये पुरानी प्रथा है कि जब वे नदी में स्नान करती हैं तो अपने सारे वस्त्र तट पर रख देती हैं और पूरी तरह नग्न होकर जल में डुबकी लगाती हैं। तो ये प्रथा है। तो इसमें कोई दोष नहीं है कि नग्न स्नान नहीं करना चाहिए। हाँ, ये प्राचीन काल से चला आ रहा है कि स्त्रियां नग्न स्नान करती हैं और उनके पास आ, कोई अलग से कोई वस्त्र नहीं होता कि स्नान के समय आ, कोई दूसरा वस्त्र धारण करेंगी और फिर स्नान के बाद दूसरा वस्त्र धारण करेंगी, ऐसा कुछ नहीं होता है। लेकिन प्रभुपाद ने बताया है कि नदी के जिस भाग में ये स्त्रियां स्नान करती थीं वहाँ पुरुषों का प्रवेश वर्जित था और ये प्रथा अब भी चालू है। भगवान ने इन अविवाहिता कन्याओं के मन की बात जानते हुए उन्हें वांछित फल दिया। उन्होंने प्रार्थना की थी कि उन्हें krishna पति रूप में प्राप्त हों और krishna उनकी ये इच्छा पूरी कर देना चाहते थे। तो krishna इसीलिए आए, हाँ, कि उन सब की इच्छा है krishna को एकमात्र पति बनाने की। तो उन सब के बीच में krishna आए और हाँ, उनके ही एकमात्र पति हैं, इसलिए krishna आते हैं और उनकी इच्छा के अनुसार ही वे ऐसी चेष्टा करते हैं कि उनके वस्त्रों का हरण करते हैं। तो यहाँ पर बात समझने की है कि भगवान ने आगे चल कर के कहा कि तुम लोगों ने अपराध किया है, कि तुमने नग्न स्नान किया, वरुण देवता का अपराध हो गया है। तो ये तो केवल एक भगवान का जो है एक तरीका था कि उनके साथ में कुछ हंसी मजाक करना है, तो ये भगवान का तरीका था और वो पति बनना चाहते थे, इसलिए भगवान ने ऐसा बोला। लेकिन वास्तव में ये कोई आ, सही बात नहीं है कि कोई अपराध हुआ था कि उन्होंने नग्न स्नान किया था। हाँ, और ये जो ब्रज की कन्याएं हैं उन्होंने भी krishna से किसी प्रकार का जो है ऐसा प्रश्न नहीं किया, चुनौती से भरा हुआ कोई प्रश्न नहीं किया कि ये तो परंपरा प्राचीन काल से चली आ रही है और उनकी जो आ, जो बड़ी स्त्रियां हैं तो भी नग्न स्नान करती हैं, तो फिर जो जो छोटी छोटी कन्याएं हैं तो उनके नग्न स्नान करने में क्या दोष है। तो ऐसा कुछ भी बात नहीं हुई। लेकिन यहाँ पर हमें समझना है कि प्राचीन काल से ये प्रथा चली आ रही है। जैसे कि श्रीमद् भागवत के प्रारंभ में भी ये बात आती है कि शुकदेव गोस्वामी जो कि सोलह वर्ष की अवस्था के हैं और नग्न चले जा रहे हैं और, और उस स्थान से निकल गए जिस स्थान में स्त्रियां नग्न स्नान कर रही थीं। तो शुकदेव गोस्वामी नग्न हैं और स्त्रियां भी नग्न हैं, उन्होंने वस्त्र धारण नहीं किए और शुकदेव गोस्वामी निकल गए वहाँ से। हाँ, लेकिन जब व्यास जी निकले उस स्थान से तो उन्होंने लज्जित होकर के वस्त्र धारण कर लिए। तो व्यास जी ने पूछा कि मेरा पुत्र जो है जो कि तरुण अवस्था में है तो वो नग्न जब निकल गया तो तुम लोगों ने वस्त्र धारण नहीं किए, और जबकि मैं तुम्हारे पिता जैसा हूँ और मैं जब निकला तो तुमने वस्त्र धारण किए, इसका क्या कारण है? तो उन स्त्रियों ने उत्तर दिया कि तुम्हारा जो पुत्र है तो उसमें स्त्री और पुरुष का जो है भेद भाव नहीं है, तो उसकी शुद्ध दृष्टि के कारण हमें कोई लज्जा नहीं आई, नहीं आई, हमने वस्त्र धारण नहीं किए। लेकिन आपकी दृष्टि में भेद है, स्त्री पुरुष का भेद है, तो इसलिए हमने लज्जा के कारण वस्त्र धारण कर लिए। तो कहने का मतलब ये है कि कहीं भी इस बात की निंदा नहीं की गई शास्त्रों में कि स्त्रियां जो है अगर नग्न स्नान करें तो कोई दोष लगता है। तो इसी प्रकार से ये जो कन्याएं हैं ये नग्न होकर के स्नान करती हैं और आ, krishna का गुणगान भी कर रहे हैं, krishna का गुणगान भी कर रहे हैं। तो इस आ, लीला से हमें शिक्षा मिलती है कि स्नान के पहले भी krishna का जो है वो गुणगान कर रही थी, स्नान के समय भी krishna का गुणगान कर रही हैं। तो krishna के आ, जो आ, नाम kirtan है, krishna का जो नाम kirtan है, इसमें कोई आ, ऐसा प्रतिबंध नहीं है कि स्नान के पहले नहीं आ, नाम करना चाहिए और स्नान के समय नाम करना चाहिए या स्नान के समय नाम नहीं करना चाहिए, हाँ, या स्नान के समय स्नान के बाद ही हाँ, नाम करना चाहिए, तो ऐसी कोई बात नहीं है। krishna का स्मरण, तो जिस समय भी इस krishna का स्मरण किया जाए तो आ, वो जो krishna का स्मरण वो हमेशा पवित्र करता है। तो इस प्रकार से एक श्लोक भी है, सबाह्याभ्यंतरा शुचि अपवित्र पवित्रो वा सर्वावस्थां गतो वा यस्मरेत पुंडरीकाक्षम सबाह्याभ्यंतरा शुचि। कोई पवित्र हो या अपवित्र हो और सब प्रकार की अवस्थाओं में भी हो, हाँ, तो भी यह स्मरेत पुंडरीकाक्षम, अगर वो krishna का स्मरण करता है तो बाहर और अंदर से वो पवित्र है। तो ये जो ब्रज की कन्याएं हैं वो आ, नग्न होकर के स्नान कर रही हैं और krishna का जो है गुणगान कर रही हैं, है ना। तो ये बहुत आ, सरल विधि है। krishna की भक्ति में इतनी सरलता है कि आ, krishna की भक्ति हर अवस्था में हो सकती है, इसमें किसी प्रकार की बाधा नहीं है। बाकी दूसरे जो व्रत होते हैं या नियम होते हैं तो उनमें बहुत से नियम होते हैं, आ, उनमें बहुत से प्रतिबंध होते हैं और क्या करना है क्या नहीं करना है, कहाँ पर करना चाहिए कहाँ नहीं करना चाहिए, कब करना चाहिए कब नहीं करना चाहिए, ये सब नियम होते हैं। लेकिन krishna की भक्ति में कोई नियम नहीं है। हुँ? तो ये krishna को प्रसन्न कर नहीं है, ये जो कन्याएं krishna को प्रसन्न कर नहीं कर रही हैं, हैं वो जो है नग्न होकर के स्नान कर रहे हैं और स्नान के पहले भी krishna का गुणगान कर रही हैं, स्नान के समय krishna का गुणगान कर रही हैं। तो इस प्रकार से हाँ जो भक्ति है वो आनंद पूर्वक संपन्न होती है। इसलिए कहा गया है विजहु सलिले मुदा, आनंद पूर्वक जल में जो है खेल रही हैं, क्रीड़ा कर रही हैं, हैं और krishna का कृष्णम गायन्त्यो, krishna का जो है गुणगान कर रही हैं, हैं। तो इस प्रकार से जो भक्ति है आनंद पूर्वक होती है। तो गीता के नवे अध्याय के दूसरे श्लोक में भगवान कहते हैं राज विद्या राजगुह्यम पवित्रम इदम उत्तमम प्रत्यक्षावगमम धर्म्यम सुसुखम कर्तुम अव्ययम। तो krishna की जो भक्ति है सुसुखम कर्तुम, कि बहुत सुखपूर्वक की जाती है। krishna की भक्ति भी बहुत सुखपूर्वक, सुसुखम कर्तुम, बहुत सुखपूर्वक की जाती है। इसमें इतने कठोर नियम नहीं होते हैं कि जैसे कोई हाँ, हजार साल तक तपस्या करे हैं और ध्यान करे हैं और उनके शरीर की सब जो है खून भी ख़त्म हो जाता है, मांस भी ख़त्म हो जाता है, हड्डियों का ढांचा रह जाता है, हैं? तो इतना कठोर है जो तपस्या होती है, तो ऐसी आवश्यकता नहीं है भक्ति में। कृष्ण की भक्ति में मिल करके, सब मिल करके कृष्ण के नामों का, कृष्ण के गुणों का अगर kirtan करते हैं तो इससे कृष्ण प्रसन्न होते हैं। कृष्ण की कोई ऐसी मांग नहीं है कि आप जो है दस दिन तक भोजन ना करें, बीस दिन तक भोजन ना करें, पानी ना पिएं, ऐसी कोई आवश्यकता नहीं है। तो ब्रजहूस सलिले मुदा, तो आनंदपूर्वक क्रीड़ा कर रही हैं और कृष्ण भी प्रसन्न हो रहे हैं। तो कृष्ण भी प्रसन्न हो रहे हैं और कृष्ण इस, उनके इस कार्य से प्रसन्न होकर के आ गए, उनके बीच में आ गए हैं। तो ऐसे भी कृष्ण को प्रसन्न किया जाता है और कृष्ण की समीपता प्राप्त हो जाती है। तो इस प्रकार से ये जो ब्रज की कन्याएं हैं ये कृष्ण को प्रसन्न करती हैं। धन्यवाद। हरे कृष्णा।